एक तरफ जहां पूरा हिमाश्वत प्रदेश तबाही के संकट से जूज रहा है वहीं दूसरी और नालागड के रामशहर के बाइला गाउं में मकान में जगए-जगए से दरारे आ चुकी है पीडित परिवार ने बताया है कि साई रामशहर तक सड़क का निर्मान एक निजी कंपनी द्वारा करवाया गया और उसके उपरांथ निजी कंपनी के ठेकेदार द्वारा उनके घर के आगे एक गहरी खाई खोदी गई और उसमें करीबन 6 माद तक पानी का तृत करके रखा रहा है तो रामशहर के बाइला गाउं में मकान में जगह जगह पर दरारे आ चुकी हैं गिरने की कगार पर है मकान तो जमीन में धसने लगा है मकान तो पीडित परिवार सरकार और प्रशासन से लगातार मदद की गोहार लगा रहा है